नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल में। आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे उत्तराखण्ड प्राचीन इतिहास के टॉप 135 क्वेश्चन को। ये जो है उत्तराखण्ड Ancient History से संबंधित क्वेश्चन है। इसमें जो भी क्वेश्चन है आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, बिल्कुल एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चन है। जो उत्तराखण्ड का प्राचीन इतिहास है वो कम्प्लीटली कवर हो जाएगा इस वीडियो में, ठीक है। तो इस वीडियो को आपको अंत तक देखना है, आपके आने वाले एग्जाम यूके पुलिस, पटवारी, लेखपाल, फॉरेस्ट गार्ड सभी के लिए महत्वपूर्ण ये वीडियो होने वाली है। तो ये वो सारे उत्तराखण्ड Ancient History से संबंधित टॉपिक्स हैं जिनसे रिलेटेड एमसीक्यूज को इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो पूरा वीडियो आपका एमसीक्यू फॉर्मेट में होगा, क्योंकि देखिए बहुत सारे लोगों की डिमांड थी कि वीडियो जो है अब आपके एग्जाम नज़दीक है, एमसीक्यू फॉर्मेट में लाइए, क्योंकि आपका जो एग्जाम है वो एमसीक्यू बेस्ड होता है, इससे आपकी एग्जाम की तैयारी अच्छे से हो पाए। जिन लोगों की अच्छी तैयारी चल रही है वो इसको एक रिवीजन के तौर पर या टेस्ट के तौर पर ले सकते हैं, और जो लोग जो है अभी अभी तैयारी स्टार्ट कर रहे हैं उनके लिए तो वीडियो इंपॉर्टेंट है ही, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो शुरू करते हैं अपने पहले क्वेश्चन के साथ। पहला क्वेश्चन है, उत्तराखण्ड में पुरातत्व का जनक किसे कहा जाता है? तो उत्तराखण्ड में पुरातत्व का जनक कहा जाता है हेनवुड को। ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब है। अब क्यों कहा जाता है उत्तराखण्ड में पुरातत्व का जनक हेनवुड को? क्योंकि देखिए उत्तराखण्ड में सबसे पहले पुरातात्विक खोज की थी हेनवुड ने। कब की थी? 1856 में। ये क्वेश्चन देखिए बहुत बार आ चुका है एग्जाम में, तो अच्छे से आपको याद करना है। 1856 में हेनवुड द्वारा पहली बार उत्तराखण्ड में पुरातत्व की खोज की गई थी, और ये खोज की गई थी देवीधुरा चंपावत से, ठीक है, देवीधुरा चंपावत से खोज की गई थी। और उत्तराखण्ड में महापाषाणकालीन पुरावस्तु की ये पहली खोज थी, इसलिए जो है हेनवुड को उत्तराखण्ड में पुरातत्व का जनक कहा जाता है। तो ये आपको याद रखना है। बढ़ते हैं आगे। अगला प्रश्न है, निम्न में से किसने 1956 में मलारी गांव से समाधान की खोज की? तो मलारी गांव आपका पड़ता है चमोली में, ठीक है। यहां से 1956 में, यानी कि 1856 से लगभग 100 साल बाद, शिव प्रसाद डबराल चारण, ऑप्शन नंबर 20 का सही जवाब है शिव प्रसाद डबराल चारण जिनको कहा जाता है, इंसाइक्लोपीडिया ऑफ उत्तराखण्ड भी इनको कहा जाता है। इनके द्वारा समाधानों की खोज की गई थी मलारी गांव से, ठीक है। इससे रिलेटेड क्वेश्चन और भी हैं, हम आगे पढ़ेंगे उसमें। तो बस आपको ये याद रखना है कि 1956 में मलारी गांव से समाधानों की खोज किसने की? शिव प्रसाद डबराल चारण ने। बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट है, महासम संस्कृति आकृतियों की खोज 1877 में किसके द्वारा की गई? तो देखिए महासम संस्कृति है आपकी साउथ की, ठीक है। इसमें क्या होता है, इसमें जो आकृतियां होती है वो पैरेलल लाइन में होती हैं। इसी प्रकार की खोज जो है उत्तराखण्ड से की गई थी 1877 में, और ये खोज की गई थी रिबेट कार्नक द्वारा। ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब है। कहाँ से ये खोज की गई थी? ये खोज की गई थी द्वाराहाट से। द्वाराहाट पड़ता है अल्मोड़ा डिस्ट्रिक्ट में।
मंदिरों की नगरी भी कहा जाता है द्वाराहाट को। और यहाँ पर एक मंदिर है चंद्रेश्वर मंदिर, ठीक है, चंद्रेश्वर मंदिर यहाँ से जो है रिबेट कार्नक द्वारा 1877 में 200 कप मार्क्स खोजे गए, यानी कि ओखलियाँ खोजी गई। और ये जो सारे कप मार्क्स थे ये पैरेलल लाइन में थे, इसलिए इसको कहा गया है ये महासम संस्कृति की जैसी जो है आकृतियां हैं, इसकी खोज जो है उत्तराखंड से हुई है। नेक्स्ट है, बढ़ते हैं आगे। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड में पुरातत्व की दिशा को आगे बढ़ाने का कार्य या आगे बढ़ाने का श्रेय किन्हें जाता है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, उपयुक्त सभी। यशोधर मठपाल, यशवंत सिंह कटोच, शिव प्रसाद डबराल और भी जो है कई इतिहासकार हैं, इन सभी को जो है उत्तराखंड में पुरातत्व की दिशा को जो है आगे बढ़ाने का जाता है। आर्कियोलॉजिकल सर्वेज जो है इन सभी के द्वारा किए गए, जिससे हमें उत्तराखंड के पुरातात्विक स्रोतों के बारे में पता चलता है। बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट है, हरिद्वार के बहादराबाद में पाषाणकालीन अवशेषों की खोज 1953 में किसके द्वारा की गई? तो देखिए बहादराबाद है हरिद्वार में, यहाँ से देखिए 1951-52 में जो होता है यहाँ पर एक कार्य चल रहा था, उसमें जो है कुछ पाषाणकालीन अवशेष प्राप्त होते हैं। बाद में फिर से 1952-53 में यहाँ पर खुदाई का कार्य प्रारंभ किया जाता है और यहाँ आपसे मिलते हैं फिर से पाषाणकालीन अवशेष, और इसकी खोज या इसको प्रकाश में लाने का जो श्रेय जाता है फिर वो जाता है यज्ञदत्त शर्मा को। तो इसलिए इसकी खोज का श्रेय भी जाता है यज्ञदत्त शर्मा को। ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब है। अगला प्रश्न है, रामगंगा घाटी में पाषाणकालीन अवशेषों की खोज किसके द्वारा की गई थी? तो देखिए रामगंगा घाटी ये बात हो रही है पश्चिमी रामगंगा की, और यहाँ पर हम बात कर रहे हैं अल्मोड़ा जनपद की बेसिकली, ठीक है। ये अल्मोड़ा जनपद से ही ये पाषाणकालीन अवशेष खोजे गए हैं। तो इसका सही जवाब है ये खोजे थे यशोधर मठपाल ने, ऑप्शन नंबर बीस का सही जवाब है। रामगंगा घाटी के नौला ग्राम से, ठीक है, नौला ग्राम से जो है 73 कप मार्क्स से खोज निकाले थे यशोधर मठपाल ने। और एक और क्वेश्चन रामगंगा घाटी से आपको याद रखना है कि मेहरू उडियार जो है ये भी यहीं स्थित है, मेहरू उडियार, ठीक है। बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट है, मंगोली शैलचित्र का संबंध किस जनपद से है? तो देखिए मंगोली शैलचित्र का संबंध जो है वो है आपका नैनीताल जनपद से। मंगोली शैलचित्र और खुटानी नाला, ठीक है, खुटानी नाला ये भी आपका नैनीताल जनपद में स्थित है, यहाँ से भी जो है कुछ पाषाणकालीन अवशेष खोजे गए थे, तो ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट है, देश में चित्र धूसर मृदभांड संस्कृतियों के स्थानों में मुख्य रूप से किसके अवशेष पाए गए हैं? तो देखिए देश की बात करें, भारत की अभी यहाँ पर बात कर रहे हैं, चित्रित धूसर मृदभांड यानी कि जो धूसर का अर्थ होता है ग्रे कलर का, ठीक है, मृदभांड यानी कि मिट्टी के बर्तन।
जो जो मिट्टी के बर्तन पाए गए हैं धूसर, इसमें पेंटेड किया गया है, ग्रे या ब्लैक इसमें पेंट किया गया है, तो जहां से ये प्राप्त हुए हैं वहां पर मुख्य रूप से किसके अवशेष पाए गए हैं? तो इसका सही जवाब है घोड़े के अवशेष यहाँ पर पाए गए हैं। ठीक है, अब हम ये बात क्यों कर रहे हैं, क्योंकि देखिए चित्रित धूसर मृदभांड उत्तराखंड से भी प्राप्त हुए हैं। उत्तराखंड में कहाँ से प्राप्त हुए हैं? ये प्राप्त हुए हैं आपका श्रीनगर के थापली से, थापली, और दूसरा आपको याद रखना है उत्तरकाशी से, उत्तरकाशी। ठीक है, थापली और उत्तरकाशी से हमें मिलते हैं चित्रित धूसर मृदभांड, और इन धूसर मृदभांड की खोज की थी एच एन बी हेमती नंदन बहुगुणा विश्वविद्यालय के पुरातात्विक विभाग ने। ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। अगला है उन्नीस सौ निन्यानवे ईस्वी में नैनीताल जनपद में कितने मानव आकृतियों की खोज हुई थी? तो उन्नीस सौ निन्यानवे में नैनीताल जनपद में पांच मानव आकृतियों की खोज हुई थी। ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न है कसार देवी शैलाश्रय अल्मोड़ा में कितने नर्तकों का सुंदर चित्रण मिलता है? तो देखिए कसार देवी मंदिर आपका स्थित है अल्मोड़ा में, यहाँ पर एक शैल चित्र हमें मिलता है, इसमें नर्तकों का सुंदर चित्रण मिलता है। और कितने नर्तक थे? तो ये थे चौदह नर्तक। ठीक है, चौदह मानव नर्तकों के यहाँ पर सुंदर चित्रण मिलते हैं। नेक्स्ट है द्वारहाट के किस मंदिर में महाशय संस्कृति से संबंधित आकृतियां प्राप्त हुई? यह भी हमने बात कर ली है, ये हुई थी चंद्रेश्वर मंदिर में। ठीक है, यहाँ से रिबिट कार्नक ने जो है दो सौ कप मार्क्स खोजे थे। अगला है पश्चिमी नयार घाटी में कप मार्क्स की खोज किसने की? तो पश्चिमी नयार यानी कि जो दूधातोली से निकलती है पश्चिमी और पूर्वी नयार, ये खोजे थे यशवंत सिंह कटोच ने। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब है। नेक्स्ट है पश्चिमी रामगंगा घाटी के नौलाग्राम में यशोधर मठपाल द्वारा कितने कप मार्क्सों की खोज की गई? तो ये हमने आपको बता दिया है अभी, 73 कप मार्क्स जो है नौलाग्राम से खोजे गए थे। और ये कहाँ पर स्थित है? पश्चिमी रामगंगा घाटी में स्थित है नौलाग्राम। ठीक है, नेक्स्ट है सोयाल नदी के तट पर अल्मोड़ा जनपद में स्थित गुफा कौन सी है? अब यहाँ पर हम बात करेंगे शैल आकृतियों के बारे में, यानी कि गुफा चित्रों के हम बारे में इसमें बात करने वाले हैं। तो देखिए सबसे पहले हम बात करते हैं किसकी, लाखू गुफा की। इस प्रश्न का भी सही जवाब है सोयाल नदी के तट पर जो है लाखू गुफा स्थित है अल्मोड़ा जनपद में। ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब हो जाएगा। तो अगर आपसे एग्जाम में आता है कि लाखू गुफा या लाखू उडियार कहाँ स्थित है, तो ये अल्मोड़ा जनपद में स्थित है। और किस नदी के तट पर है या किस नदी के प्रवाह क्षेत्र में है, तो ये है सोयाल नदी के। बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट है किस गुफा में, यहाँ पर किस गुफा में मिले शैल चित्रों की तुलना भीमबेटका के शैल चित्रों से की गई है? यानी कि कौन सी गुफा के शैल चित्र ऐसे हैं जिसकी तुलना जो है भीमबेटका की गुफा से की गई है। भारत में आपको पता होगा भीमबेटका की गुफाएं कहाँ पर स्थित है, मध्य प्रदेश में स्थित है। तो उसी प्रकार के यहाँ पर शैल चित्र जो है हमें उत्तराखंड से प्राप्त होते हैं। किस गुफा से प्राप्त होते हैं? ये होते हैं लाखू गुफा से। ऑप्शन नंबर बी इसका सही जवाब है। नेक्स्ट है किस गुफा के शैल चित्रों का मुख्य विषय नृत्य मंडली या सामूहिक नृत्य है? तो इसका भी सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी लाखू गुफा। लाखू गुफा के शैल चित्रों का जो मुख्य विषय है वह है नर्तक मंडली और या सामूहिक नृत्य। ठीक है, सामूहिक नृत्य करते हुए दिखाया गया इसमें लाखू गुफा के शैल चित्रों में।
नेक्स्ट है, निम्न में से किस गुफा के शैलचित्रों में तीन प्रकार के रंगों का प्रयोग किया गया है? तो इसका भी सही जवाब हो जाएगा आपका लाखों गुफा के शैलचित्र में तीन प्रकार के रंगों का प्रयोग किया गया है। अगला प्रश्न है, नागफनी आकार का भव्य शैलाश्रय कहाँ स्थित है? तो नागफनी के आकार का भव्य शैलाश्रय स्थित है अल्मोड़ा जनपद में लाखू गुफा। ठीक है, लाखू गुफा जो है इसका जो आकार है वो पूरा जो है नागफनी के आकार का है, कुछ इस टाइप का है। ठीक है, तो क्या क्या आपको याद रखना है लाखू गुफा से? लाखू गुफा कहाँ स्थित है पहले आपसे अगर आप पूछा जाए तो लाखू गुफा स्थित है अल्मोड़ा में। ठीक है, दूसरा याद रखना है किस नदी के तट पर है, तो यह है सोयाल नदी के तट पर। और कितने रंगों का इसमें प्रयोग किया गया है इसके शैल चित्रों में, तो तीन रंगों का इसमें प्रयोग किया गया है। इसके बाद याद रखना है ये जो है आकार इसका कैसा है, आकार इसका है नागफनी के आकार का। ठीक है, नागफनी के आकार का। और इसके बाद आपको याद रखना है इसका जो मुख्य विषय है वो है सामूहिक नृत्य, सामूहिक नृत्य। इसके बाद आपको याद रखना है इसके जो शैल चित्र है उसकी तुलना जो है भीमबेटका के शैल चित्रों से की गई है। तो ये भी आपको याद रखना है किसकी तुलना, लाखों गुफा की तुलना जो है भीमबेटका के शैल चित्रों से की गई है, ये भी आपको इससे याद रखना है। बढ़ते हैं आगे। नाउ ये तो हमने बात की लाखों उडियार की या लाखों गुफा की। अब बढ़ते हैं आगे अपने अगले सेल आकृति की ओर या अगले गुफा की ओर या अगले उडियार की ओर। तो नेक्स्ट है हमारा प्रश्न, निम्न में से चमोली जनपद के डूंगरी ग्राम में स्थित गुफा है या उस गुफा का नाम क्या है? तो देखिए चमोली जनपद में जो गुफा स्थित है उसका नाम है गोरखिया गुफा। काफी ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो गोरखिया गुफा कहाँ पर स्थित है? चमोली जनपद के डूंगरी ग्राम में। ऑप्शन नंबर बी इसका सही जवाब है। नेक्स्ट है, गोरखिया गुफा किस नदी के तट पर स्थित है? तो ये भी एक महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। गोरखिया गुफा स्थित है अलकनंदा नदी के तट पर या अलकनंदा घाटी में स्थित है। ये आपको याद रखना है, ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब है। नेक्स्ट है, पुरातत्वविदों की नजर में गोरखिया गुफा को लाने का श्रेय किसे जाता है? देखिए गोरखिया गुफा, देखिए स्थानीय लोगों ने बहुत बार इसको देखा था, लेकिन पुरातत्वविदों की नजरों में इसको लाने का जो श्रेय जाता है वो जाता है राकेश भट्ट को। ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब है। अगला प्रश्न है, पशुओं को हाका देकर भगाना या घेरना किस गुफा का मुख्य विषय है? तो देखिए जो भी गुफाएं उत्तराखंड में मिली है उनका कुछ ना कुछ मुख्य विषय है, उनमें जो चित्र दर्शाए गए हैं उनका कुछ ना कुछ विषय है, उसका कुछ ना कुछ मतलब है। ठीक है, तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी, गोरखा गुफा में जो है पशु को हाका देकर या भगाना जो है दर्शाया गया है, इसका जो है मुख्य विषय है, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट है, गोरखा गुफा से प्राप्त रंगीन चित्रों की संख्या कितनी है? तो टोटल यहाँ से 41 चित्र प्राप्त हुए हैं, जिसमें भेड़ के, बारहसिंगा के और मानव के चित्र प्राप्त हुए हैं। अब क्या क्या आपको गोरखा गुफा से याद रखना है? सबसे पहला पॉइंट ये कहाँ पर स्थित है? तो ये स्थित है आपका चमोली में। चमोली में डूंगरी ग्राम में ये स्थित है। और ये किस नदी के तट पर या किस नदी घाटी में स्थित है? अलकनंदा नदी घाटी। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है।
इसके बाद देखिए इसका मुख्य विषय क्या है, तो इसका मुख्य विषय है पशु को हाका देकर भगाना या घेरना, ठीक है। या कह सकते हैं कि पशु चारक जो संस्कृति जिस गुफा में हमें मिलती है वो मिलती है गोरखिया गुफा में, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट आपको याद रखना है, इसमें देखिए कितने चित्र दर्शाए गए हैं, इसमें है 41 चित्र। 41 चित्रों में से देखिए मानव के भी हैं, भेड़ के भी हैं, बारहसिंगा के हैं और अन्य पशुओं के हैं। और कितने मानव के चित्र इसमें हैं ये भी पूछा जा सकता है, तो 8 मानव के चित्र हैं, ठीक है। मानव के कितने हैं, 8 है, बाकी किसके हैं, जानवरों के चित्र हैं, ठीक है। तो इतने सारे पॉइंट जो है मेनली एग्जाम में पूछे जाते हैं गोरखिया गुफा से, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट है, किस गांव से 5.2 किलोग्राम सोने का मुखावरण एवं मिट्टी के बर्तन व नरकंकाल मिले हैं? तो देखिए हमने पहले बात की थी 1956 में शिव प्रसाद डबराल ने मलारी गांव से समाधानों की खोज की थी और यहीं पर जो है हमें मिलता है 5.2 किलोग्राम का 5.2 केजी का मुखावरण ये मुखौटा, ठीक है, और मिट्टी के बर्तन और नरकंकाल। तो इसका सही जवाब हो जाएगा मलारी गांव चमोली, यहां से हमें मिलता है 5.2 केजी का मुखावरण। नेक्स्ट है, किस स्थान से प्राप्त बर्तन पाकिस्तान की स्वात घाटी के शिल्प के समान थे? तो इसका सही जवाब हो जाएगा मलारी गांव। मलारी गांव से जो हमें बर्तन मिले हैं वो जो है पाकिस्तान के स्वात घाटी के शिल्प के बर्तन के समान थे। नेक्स्ट है, गढ़वाल विश्वविद्यालय द्वारा मलारी गांव का सर्वेक्षण कब किया गया? तो देखिए गढ़वाल विश्वविद्यालय के रिसर्च विभाग द्वारा दो बार जो है मलारी गांव का सर्वेक्षण किया जाता है। पहली बार किया जाता है 1983 में, दूसरी बार किया जाता है 2001 में। तो सही जवाब हो जाएगा इसका बी और सी दोनों, ठीक है। 1983 और 2001 में गढ़वाल विश्वविद्यालय ने जो है मलारी गांव का सर्वेक्षण किया या यहाँ पर उत्खनन का कार्य किया। नेक्स्ट है, निम्न में से किस स्थान पर प्राप्त पशु कंकाल की पहचान हिमालयी वृषभ या इसको नाम दिया गया है जुबू के तौर पर हुई है? तो इसका सही जवाब है मलारी गांव से प्राप्त पशु कंकाल की पहचान हिमालयी पशु वृषभ या जुबू के नाम से हुई है। और ये जो है रिसर्च जब किया था गढ़वाल विश्वविद्यालय द्वारा, तब जो यहाँ से पशु कंकाल प्राप्त हुए हैं उसकी पहचान की गई हिमालयी वृषभ और जुबू के नाम से, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट है, निम्न में से किनके द्वारा 1956 में मलारी गांव से समाधान की खोज की गई? तो ये फिर से रिपीट हो गया क्वेश्चन, आप याद कर लीजिए, शिव प्रसाद डबराल द्वारा 1956 में मलारी गांव से समाधानों की खोज की गई। नेक्स्ट है, डबराल जी द्वारा यानी कि शिव प्रसाद डबराल जी द्वारा खोजे गए समाधानों को किस व्यक्ति ने खस प्रजाति का बताया? तो वहां से जो कंकाल मिले थे हमें उसको जो है किस व्यक्ति ने खस प्रजाति का बताया? तो इसका सही जवाब हो जाएगा option number C, Rahul Sankrityayan. Rahul Sankrityayan का कहना है कि डबराल जी जो आपने ये नर कंकाल यहाँ से खोज निकाले हैं ये जो है खस प्रजाति के हैं। ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब है। तो देखिए मलारी गांव से क्या क्या आपको याद रखना है। मलारी गांव में समाधानों की खोज किसने की? 1956 में शिव प्रसाद डबराल ने, ठीक है, शिव प्रसाद डबराल ने। इसके बाद देखिए यहाँ से हमें क्या क्या मिलता है, यहाँ से मिलता है नर कंकाल।
नर कंकाल, ठीक है, नर कंकाल हमें यहाँ से मिलते हैं और यहाँ से हमें मिलता है 5.2 केजी का एक सोने का मुखौटा, ठीक है। इसके बाद देखिए यहाँ से हमें मिट्टी के बर्तन मिलते हैं, बर्तन मिलते हैं और बर्तन कैसे थे, ये पाकिस्तान की स्वात घाटी से मिलते जुलते बर्तन थे। या हम ये भी कह सकते हैं कि जो मलारी गांव से हमें बर्तन मिले हैं या मलारी गांव से कुछ ऐसे अवशेष हमें मिले हैं जिनका संबंध जो है सिंधु घाटी सभ्यता से भी रहा है, ठीक है। तो ये एग्जाम में अगर पूछा जाएगा कि किस स्थान से जो है हमें सिंधु घाटी सभ्यता से संबंधित अवशेष प्राप्त हुए हैं, ये हुए हैं मलारी गांव से। इसके बाद देखिए गढ़वाल विश्वविद्यालय द्वारा कब यहाँ पर रिसर्च किया गया, तो दो बार किया गया, 1983 और 2001 में। तो ये सारे पॉइंट जो है आपको मलारी गांव से याद रखने हैं। मलारी गांव कहाँ स्थित है? चमोली में स्थित है। नेक्स्ट है, सफेद रंग से चित्रित पशु एवं हथियारों के शैल चित्र प्राप्त हुए हैं। तो सफेद रंग से पशुओं और हथियारों के शैल चित्र कहाँ से प्राप्त हुए हैं? किमनी गांव से। किमनी गांव भी जो है चमोली में स्थित है, लेकिन ये स्थित है आपका पिंडर घाटी में, ठीक है, पिंडर घाटी में। और यहां से हमें क्या प्राप्त होता है? सफेद रंग से चित्रित पशु और हथियारों के शैल चित्र, ठीक है। बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट है, हुडली नामक स्थान निम्न में से कहाँ स्थित है? तो ये भी काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, एग्जाम में आ चुका है पहले। हुडली स्थित है आपका उत्तरकाशी जनपद में, ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब है। देखिए हुडली से भी हमें शैल चित्र प्राप्त होते हैं और इन शैल चित्रों में नीले रंग का प्रयोग किया गया है। तो उत्तराखंड में नीले रंग का प्रयोग कहाँ से प्राप्त शैल चित्रों में किया गया है? उत्तरकाशी से प्राप्त शैल चित्रों में किया गया है। और उत्तरकाशी से प्राप्त हमें शैल चित्रों में शंख लिपि का प्रयोग भी देखने को मिलता है, ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट है, लाल रंग से चित्रित तीन शैलाश्रय निम्न में से किस स्थान से प्राप्त हुए हैं? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी, लियोथाप। लियोथाप स्थित है अल्मोड़ा में, ठीक है, अल्मोड़ा में स्थित है लियोथाप। लियो का अर्थ होता है आपका खून और थाप का अर्थ होता है वहां पर निशान, ठीक है। तो खून के निशान के टाइप का लाल रंग के थे, इसलिए इसको लियोथाप कहा जाता है, इस स्थान को भी लियोथाप कहा जाता है। तो यहाँ से जो हमें शैल चित्र प्राप्त होते हैं वो लाल रंग के प्राप्त होते हैं और तीन शैल चित्र प्राप्त होते हैं। इनका विषय क्या था, इनकी विशेषता क्या थी? तो इसमें दर्शाया गया है पशु का शिकार करते हुए, पशु का शिकार करते हुए और हाथ में हाथ डालकर, हाथ में हाथ डालकर जो है नृत्य करते हुए इसमें दर्शाया गया है, ठीक है। तो किस शैल चित्र में हाथ में हाथ रखकर नृत्य करते हुए दर्शाया गया है? वो है लियोथाप के शैल चित्रों में। सामूहिक नृत्य कहाँ पर था? वो था लाखू उडियार में, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, मनुष्य को शिकार करते हुए हाथ में हाथ डालकर नृत्य करते हुए किस शैल चित्र में दिखाया गया है? तो ये अभी हमने आपको बताया लियोथाप के शैल चित्रों में। नेक्स्ट है, फड़का नौली और पेटसाल स्थलों की खोज किनके द्वारा की गई? तो देखिए फड़का नौली और पेटसाल ये दोनों शैलाश्रय भी हमें जो है अल्मोड़ा से प्राप्त होते हैं, फड़का नौली और पेटसाल। और इनकी खोज का जो श्रेय जाता है, इनकी खोज किसके द्वारा की गई? यशोधर मठपाल के द्वारा। ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब है।
नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सुमेलित नहीं है? कौन सा सही सुमेलित नहीं है आपको बताना है। फड़कानौली इसकी खोज होती है 1985 में, बिल्कुल सही है। इसके बाद देखिए पेट साल इसकी खोज होती है 1989 में, ये भी बिल्कुल सही है। याद रखिएगा फड़कानौली की 1985 में, पेट साल की 1989 में, दोनों की खोज की थी यशोधर मठपाल ने। पेट साल एवं फड़कानौली सुयाल नदी के प्रवाह क्षेत्र में स्थित है, तो ये भी सही है बिल्कुल, ठीक है। फड़कानौली से प्राप्त शैलाश्रय आठ है इनकी संख्या, लेकिन इनकी आठ नहीं है, इनकी है तीन, ठीक है। तो ये आपका गलत हो जाएगा, तो ये आपका गलत है और इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ये जो है सही सुमेलित नहीं है। फड़कानौली से जो हमें तीन शैलाश्रय प्राप्त होते हैं। अगला प्रश्न है, योग मुद्रा में मानव चित्र किस स्थान से प्राप्त हुए? तो ये भी काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है कि किस स्थान से हमें मानव चित्र प्राप्त होते हैं योग मुद्रा में। तो इसका सही जवाब है फलसीमा। फलसीमा कहाँ स्थित है? ये भी आपका अल्मोड़ा जनपद में स्थित है। अल्मोड़ा में स्थित है फलसीमा, फड़कानौली, पेटसाल, लियोथाप और लाखोडियार। बढ़ते हैं आगे। अगला प्रश्न है, निम्न में से बनकोट ताम्र आकृतियों की खोज किस वर्ष की गई? तो बनकोट आपका स्थित है पिथौरागढ़ में, ठीक है, पिथौरागढ़ में स्थित है और यहाँ से प्राप्त ताम्र आकृतियों की खोज की गई थी 1989 में। ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब है। नेक्स्ट है, बनकोट से प्राप्त ताम्र उपकरण किस जनपद के राजकीय संग्रहालय में रखे गए हैं? तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, अल्मोड़ा के राजकीय संग्रहालय में रखे गए हैं बनकोट से प्राप्त ताम्र उपकरण। ताम्र उपकरण कहाँ कहाँ से प्राप्त होते हैं? एक तो बनकोट से प्राप्त होते हैं, दूसरा हमने आपको बताया था बहादराबाद से, ठीक है, बहादराबाद हरिद्वार से प्राप्त होते हैं ताम्र उपकरण। नेक्स्ट है, हटवाल घोड़ा शैलचित्र का संबंध किस जनपद से है? तो हटवाल घोड़ा शैलचित्र का संबंध है अल्मोड़ा जनपद से। ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब हो जाएगा। तो मैक्सिमम जो शैलचित्र या शैलाश्रय हमें प्राप्त होते हैं वो अल्मोड़ा और चमोली से प्राप्त होते हैं। कुछ हमें पिथौरागढ़ या उत्तरकाशी से देखने को मिलेंगे, लेकिन अल्मोड़ा और चमोली जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट है शैल चित्रों या शैलाकृतियों की दृष्टि से, ठीक है। बढ़ते हैं आगे। अब हम साहित्यिक स्रोतों से संबंधित एमसीक्यूज को लगाएंगे। इससे पहले हमने देखिए पुरातात्विक स्रोतों के बारे में बात की थी, अब साहित्यिक स्रोतों पर हम बात करते हैं, इससे रिलेटेड एमसीक्यूज हम डिस्कस करते हैं। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहला क्वेश्चन आता है, उत्तराखंड का प्रथम उल्लेख किस वेद में हमें देखने को मिलता है? ये बहुत बार आ चुका है एग्जाम में क्वेश्चन, यूके ट्रिपल एस ने पूछा है इसको, यूकेपीएससी ने भी पूछा है, यूबीटीआर भी ये क्वेश्चन पूछ चुका है। तो देखिए उत्तराखंड का सबसे पहले उल्लेख जो है किस वेद में मिलता है? तो ये मिलता है ऋग्वेद में, ठीक है। सबसे पहला वेद कौन सा? सबसे पहला वेद भी जो है ऋग्वेद है। चार हमारे वेद हैं, ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद और अथर्ववेद, ठीक है। तो ऋग्वेद में जो है हमें उत्तराखंड का सबसे पहले उल्लेख मिलता है, ठीक है। अब उत्तराखंड का जो उल्लेख है ऋग्वेद में किस नाम से मिलता है? यहाँ पर अगला क्वेश्चन वही है, किस वेद में उत्तराखंड का उल्लेख देवभूमि और मनुष्यों की पूर्ण भूमि के रूप में मिलता है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ऋग्वेद। ऋग्वेद में हमें उत्तराखंड का पहला उल्लेख मिलता है और ऋग्वेद में उत्तराखंड का उल्लेख किस नाम से मिलता है? देवभूमि और मनुष्यों की पूर्ण भूमि। एग्जाम में क्वेश्चन बनेगा कि देवभूमि या मनुष्यों की पूर्ण भूमि का उल्लेख हमें कहाँ मिलता है? तो ये मिलता है ऋग्वेद में। ऑप्शन नंबर बी इसका सही जवाब है।
नेक्स्ट है, निम्न में से किस पुराण में पांच हिमालयी खंडों का वर्णन किया गया है? तो इसका सही जवाब है स्कंद पुराण। ऑप्शन नंबर बी इसका सही जवाब है। स्कंद पुराण में जो है पांच हिमालयी खंडों का वर्णन किया गया है। अभी पांच हिमालयी खंड कौन कौन से हैं? पहला इसमें है नेपाल, ठीक है, नेपाल हिमालय। दूसरा है आपका केदारखंड, केदारखंड। तीसरा हो जाएगा आपका मानस खंड, ठीक है। चौथा आपका हो जाएगा कश्मीर हिमालय, कश्मीर। और पांचवा है जालंधर, ठीक है। तो ये पांच हिमालयी खंडों का वर्णन जो है हमें स्कंद पुराण में मिलता है। बी इसका सही जवाब है। और उत्तराखंड में स्थित कौन कौन से खंड हैं? तो केदारखंड और मानस खंड उत्तराखंड में स्थित हैं। नेक्स्ट है, उत्तराखंड हेतु उत्तर कुरु शब्द का प्रयोग किस ब्राह्मण ग्रंथ में किया गया है? तो उत्तराखंड का उल्लेख जो है आपको ऐतरेय ब्राह्मण में मिलेगा और कौशिकी ब्राह्मण में मिलेगा, ठीक है। तो उत्तर कुरु का प्रयोग किया गया है ऐतरेय ब्राह्मण में। ऑप्शन नंबर डी इसका सही जवाब है। ऐतरेय ब्राह्मण में जो है उत्तराखंड के लिए एक शब्द का प्रयोग किया गया है जिसका नाम है, जो कि है उत्तर कुरु। अगला है, किस ब्राह्मण ग्रंथ में वाक देवी का निवास स्थान बद्रिकाश्रम बताया गया है? तो देखिए उत्तराखंड में दो विद्यापीठ थे प्राचीन समय में, बद्रिकाश्रम और कण्वाश्रम, ठीक है। तो वाक देवी का निवास स्थान बद्रिकाश्रम किस ब्राह्मण ग्रंथ में बताया गया है? तो कौशिकी ब्राह्मण, ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब हो जाएगा। ऐतरेय ब्राह्मण में उत्तराखंड के लिए उत्तर कुरु शब्द का प्रयोग किया गया है और कौशिकी ब्राह्मण में कहा गया है कि वाक देवी का निवास स्थान कहाँ था? ये था बद्रिकाश्रम। नेक्स्ट है, किस भाषा के बौद्ध साहित्य में उत्तराखंड हेतु हिमवंत शब्द का प्रयोग किया गया है? वीडियो बीपीडीओ में आया था क्वेश्चन और भी एग्जाम आ चुका है क्वेश्चन, तो इसका सही जवाब हो जाएगा पाली भाषा के बौद्ध साहित्य में उत्तराखंड के लिए हिमवंत शब्द का प्रयोग किया गया है। ये एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है कि बौद्ध साहित्य में उत्तराखंड के लिए किस शब्द का प्रयोग किया गया है, तो हिमवंत शब्द का प्रयोग किया गया है। अगला प्रश्न है, पुराणों में केदारखंड व मानसखंड के संयुक्त क्षेत्र को कहा गया है। तो पुराणों में केदारखंड और मानसखंड के संयुक्त क्षेत्र को कहा गया है उत्तराखंड। यहाँ पर उत्तराखंड नहीं है, उत्तराखंड, योजक चिन्ह हो जाएगा यहाँ पर बीच में, ठीक है। उत्तराखंड, खसदेश और ब्रह्मपुर। इसका सही जवाब हो जाएगा उपयुक्त सभी। पुराणों में केदारखंड व मानसखंड के संयुक्त क्षेत्र को कहा गया है उत्तराखंड, खसदेश और ब्रह्मपुर। ऑप्शन नंबर डी इसका सही जवाब है। नेक्स्ट है, नंदा देवी पर्वत से कालगिरी तक के क्षेत्र को क्या कहा गया है? तो नंदा देवी पर्वत से लेकर के कालगिरी तक के क्षेत्र को कहा गया है मानसखंड। ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब हो जाएगा, यानी कि वर्तमान का कुमाऊं क्षेत्र, ठीक है। नेक्स्ट है, माया क्षेत्र से हिमालय तक के विस्तृत क्षेत्र को क्या कहा गया है? तो माया क्षेत्र कहा जाता है हरिद्वार को, ठीक है। यहां से लेकर के हिमालय तक का जो विस्तृत क्षेत्र है इसको कहा गया है केदारखंड पुराणों में। ऑप्शन नंबर डी इसका सही जवाब है। अब थोड़ा देखिए, आपको बता देते हैं पहले केदारखंड क्या है, केदारखंड किसे कहा गया है, केदारखंड के बारे में। तो केदारखंड कहा गया है माया क्षेत्र, यानी कि हरिद्वार से लेकर के हिमालय तक का क्षेत्र। अगर पश्चिम से पूर्व तक की बात करें तो पश्चिम में देखिए टोंस नदी से लेकर के टोंस नदी से लेकर के नंदा देवी पर्वत तक, तो ये जो हमारा पूरा ज्योग्राफिकल एरिया है इसको कहा गया है पुराणों में केदारखंड।
और मानसखंड क्या है? मानसखंड कहा गया कुमाऊं को। तो मानसखंड ये नंदा देवी पर्वत से लेकर के यहाँ कालगिरी तक, यानी कि काली नदी तक का जो क्षेत्र है इसको कहा गया है मानसखंड, ठीक है। और केदारखंड और मानसखंड की जो विभाजन सीमा है इसको कहा गया बधान क्षेत्र या नंदा देवी पर्वत। यानी कि पुराणों में केदारखंड और मानसखंड के विभाजन क्षेत्र को कहा गया बधान क्षेत्र, या केदारखंड या मानसखंड का विभाजन किया जाता था नंदा देवी पर्वत से, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न का सही जवाब है। नेक्स्ट है, निम्न में से कुबेर की राजधानी अलकापुरी किस जिले में स्थित है? तो कुबेर देखिए धन के देवता या यक्षु के राजा जिनको कहा जाता है, तो अलकापुरी स्थित है आपका चमोली में। ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब है, ठीक है। यहीं अलकापुरी में मनु का भी निवास स्थान था, ठीक है, ये भी एग्जाम में बन सकता है। नेक्स्ट है, केदारखंड में गढ़वाल की सीमाओं की लंबाई और चौड़ाई बताई गई है। तो देखिए इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, ए और बी दोनों। लंबाई कितनी है? 50 योजन और चौड़ाई है 30 योजन। योजन क्या है पता है इसका अर्थ? योजन का योजन है इकाई, मापन की इकाई। वैदिक समय में मापन की इकाई कहा जाता था योजन को, ठीक है। तो 50 योजन लंबाई है और 30 योजन जो है चौड़ाई है केदारखंड की। ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब है। नेक्स्ट है, किस वेद में वर्णन मिलता है कि इंद्र व सुदास ने असुर राजा संबर के 100 गढ़ों को नष्ट किया था? तो ये हमें वर्णन मिलता है ऋग्वेद में, ठीक है। कितने गढ़ों को? 100 गढ़ों को। और देखिए जो गढ़वाल क्षेत्र है, जो गढ़वाल हम कहते हैं वर्तमान का गढ़वाल, ये जो शब्द आया ये निकल के आता है 1515 से, ठीक है। 1515 में जब अजय पाल ने सभी गढ़ों को जीता था, 52 गढ़ों को, तब ये शब्द निकल के आता है गढ़वाल। पुराने समय में या प्राचीन समय में कोई गढ़वाल शब्द नहीं था, ठीक है। नेक्स्ट है, रघुनाथ मंदिर कहाँ स्थित है? तो रघुनाथ मंदिर स्थित है देवप्रयाग में, और देवप्रयाग में ही जो है भगवान राम ने तपस्या की थी, इसलिए यहाँ पर ये मंदिर स्थित है रघुनाथ मंदिर। नेक्स्ट है, महाभारत में किस प्रयाग को समग्र पापों का विनाशक और तीर्थों का शिरोमणि कहा है? तो महाभारत काल में जो है समग्र पापों का विनाशक और तीर्थों का शिरोमणि बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। इसका सही जवाब हो जाएगा देवप्रयाग को जो है महाभारत में समग्र पापों का विनाशक और तीर्थों का शिरोमणि कहा गया है। और देवप्रयाग कहाँ स्थित है? टिहरी में स्थित है, ठीक है। और देवप्रयाग में ही जो है रघुनाथ मंदिर स्थित है। और रघुनाथ मंदिर किस शैली में बना है? द्रविड़ शैली में रघुनाथ मंदिर बना है। नेक्स्ट है, किस वेद के अनुसार बद्रीनाथ के निकट गणेश, व्यास, स्कंद, नारद और मुचकुंद गुफा में वैदिक ग्रंथों की रचना हुई थी? तो इसका सही जवाब है ऋग्वेद के अनुसार जो है बद्रीनाथ के निकट कौन कौन सी गुफाएं हैं? गणेश, व्यास, स्कंद, नारद और मुचकुंद। मुचकुंद गुफा कहाँ स्थित है? ये आ चुका एग्जाम में, तो बद्रीनाथ के पास में स्थित है।
अगला प्रश्न है, नीचे दिए गए स्थानों में से पुलिंद राजा सुबाहु की राजधानी थी। तो हमने आपको पहले बता दिया है, पुलिंद राजा यानी कि प्राचीन जो राजा थे सुबाहु कुलिंदु के, उनकी राजधानी थी श्रीनगर। ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब है, जिसका हमें वर्णन महाभारत के वन पर्व में मिलता है। नेक्स्ट है, तपोवन जो कि टिहरी गढ़वाल में स्थित है, मैं किसने तपस्या की थी? तो लक्ष्मण जी ने तपस्या की थी तपोवन में। भगवान श्री राम ने तपस्या की थी देवप्रयाग में और लक्ष्मण जी ने तपस्या की थी तपोवन में। नेक्स्ट है, किस पर्व के अनुसार अर्जुन का विवाह नागराज कौरव्य की कन्या उल्पी से गंगा द्वार में हुआ था? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी आदि पर्व में, ठीक है। और देखिए जो गंगा द्वार है ये नागराज कौरव्य की जो है राजधानी थी। अगला प्रश्न है, महाकवि कालिदास ने किस ग्रंथ की रचना कण्वाश्रम में की थी? तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, इनमें से कोई नहीं, अभिज्ञान शाकुंतलम, ठीक है। अभिज्ञान शाकुंतलम की रचना जो है महाकवि कालिदास ने कण्वाश्रम में की थी। नेक्स्ट है, निम्न में से किस स्थान पर बसंत पंचमी के दिन जो है मेला लगता है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी चौका घाट। अभी चौका घाट क्या है? तो देखिए कण्वाश्रम का जो वर्तमान नाम है वो है चौका घाट। इसको वर्तमान में चौका घाट के नाम से जाना जाता है। ये कहाँ पर स्थित है? ये कोटद्वार के पास में स्थित है। और यही आपको याद रखना है कि बसंत पंचमी को यहाँ पर मेला लगता है और चौका घाट का जो प्राचीन नाम है वो है कण्वाश्रम, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। बढ़ते हैं आगे। अगला प्रश्न है, कण्वाश्रम किस नदी के तट पर स्थित है? तो कण्वाश्रम मालिनी नदी के तट पर स्थित है। ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब है। नेक्स्ट है, अल्मोड़ा में यक्षु के निवास की पुष्टि कौन सा मंदिर करता है? तो अल्मोड़ा में स्थित जाखन देवी मंदिर यक्षु के निवास की पुष्टि करता है। अगला प्रश्न है, मानस खंड व कुर्मांचल किस क्षेत्र का प्राचीन नाम है? तो कुमाऊं का प्राचीन नाम क्या है? पुराणों में कहा गया है स्कंद पुराण में मानस खंड, और कुर्मांचल भी जो है इसका प्राचीन नाम है। नेक्स्ट है, पौराणिक कथाओं के अनुसार भगवान विष्णु का कच्छपावतार किस पर्वत पर हुआ था? तो ये हुआ था कांतेश्वर पर्वत पर, ठीक है। इसी के बाद जो है कुमाऊं का नाम कुमू, फिर बाद में जो है कुमाऊं पड़ता है। अगला प्रश्न है, पुरुषोत्तम सिंह के बौद्ध गया अभिलेख में कुमाऊं के लिए किस शब्द का प्रयोग किया गया है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी कामादेश, ठीक है। ये जो है बौद्ध गया अभिलेख है पुरुषोत्तम सिंह का, इसमें कुमाऊं के लिए शब्द प्रयोग किया गया है। नेक्स्ट है, कुमाऊं क्षेत्र में किन्नर, यक्ष, नाग, गंधर्व, किरात आदि का निवास का वर्णन किस पुराण में हमें मिलता है? तो इसका सही जवाब है वायु पुराण में। कुमाऊं और गढ़वाल दोनों में जो है किन्नर, यक्ष, नाग, गंधर्व, किरात जातियों का वर्णन हमें वायु पुराण में मिलता है। अगला प्रश्न है, बेरीनाग या बीनाग मंदिर किस जनपद में स्थित है? तो बेरीनाग मंदिर स्थित है पिथौरागढ़ जनपद में। यहाँ से हमें पता चलता है कि कभी ना कभी जो है उत्तराखंड के कुमाऊं क्षेत्र में भी जो है नागू का आधिपत्य रहा होगा, नाग जाति के लोग जो है यहाँ निवास करते होंगे। तो इस मंदिर से हमें नाग जाति के साक्ष्य मिलते हैं। बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट है, महाभारत में किनके द्वारा सम्राट युधिष्ठिर को भारत के तीर्थों, तीर्थ केंद्रों के बारे में जानकारी दी जाती है? तो महाभारत में युधिष्ठिर को जो है तीर्थ केंद्रों के बारे में जानकारी दी जाती है ऋषि धौम्या द्वारा। ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब है। अगला प्रश्न है, मानस खंड के अनुसार किस स्थान पर शिव की तपस्या करने के पश्चात कार्तिकेय का जन्म हुआ था? ये बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। भगवान कार्तिकेय का जन्म जो है शिव की तपस्या के पश्चात हुआ था जागेश्वर धाम में। ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब है। जागेश्वर धाम कहाँ स्थित है? अल्मोड़ा जनपद में स्थित है। नाउ अब हम बात करते हैं उत्तराखंड की पूरा प्रजातियों के बारे में। तो इसमें देखिए क्वेश्चन क्या क्या आपसे बनते हैं। तो अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड राज्य में आने वाली या निवास करने वाली प्रथम प्रजाति समूह कौन सा है? तो उत्तराखंड में निवास करने वाला या आने वाला प्रथम प्रजाति समूह है कोल। ठीक है, कोल को जो है उत्तराखंड की प्रथम पूरा प्रजाति कहा जाता है। ये बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, आपको याद रखना है। नेक्स्ट है, कोल या मुंड को हिमालयी क्षेत्र या भारत की प्राचीनतम जाति मानते हैं। तो ये मानते हैं शिव प्रसाद डबराल। ठीक है, कोल या मुंड, कोलू को जो है मुंड और सबर भी कहा गया प्राचीन समय में। और शिव प्रसाद डबराल का मानना है कि हिमालय क्षेत्र की जो प्राचीनतम जनजाति थी या प्राचीनतम जाति थी वो थी कोल। ठीक है, अगला है, साहित्यिक ग्रंथों में किस प्रजाति का वर्णन मुंड या सबर के रूप में मिलता है? ये काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, बहुत बार आ चुका है। तो कोलू का वर्णन साहित्यिक ग्रंथों में मिलता है मुंड या सबर के रूप में। मुंडा जो भाषा थी वो किरातू की थी, लेकिन मुंड जो वर्णन मिलता है वो कोल प्रजाति के लिए मिलता है। नेक्स्ट है, नाग के साथ साथ लिंग पूजा किस प्रजाति के द्वारा की जाती थी? तो नाग पूजा और लिंग पूजा कोल प्रजाति के द्वारा की जाती थी। और कुमार और कुमारी प्रथा, कुमार कुमारी प्रथा किस प्रजाति में प्रचलित थी? कोल प्रजाति में। नेक्स्ट देखिए, कोल के बाद उत्तराखंड में किस प्रजाति का आधिपत्य रहा है? तो कोल्हू के बाद कौन आते हैं? कोल्हू के बाद आते हैं किरात। ऑप्शन नंबर डी इसका सही जवाब है। अब कोल से क्या क्या याद रखना है? कोल जो है प्रथम प्रजाति समूह है उत्तराखंड का। ठीक है, कोल्हू को जो है साहित्यिक ग्रंथों में कहा गया है मुंड या सबर, मुंड या सबर कोल्हू को कहा गया है। ठीक है, कोल्हू में कौन सी प्रथाएं थी? कोल्हू में थी कुमार कुमारी प्रथा, कुमार कुमारी प्रथा। कोल जो थे नाग पूजा के साथ साथ जो है लिंग पूजा भी करते थे। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। अगला प्रश्न है, किस पुराण में किरातू को भील कहा गया है? ये क्वेश्चन आ चुका है बहुत बार एग्जाम में। किस पुराण में किरातू को भील कहा गया है? तो स्कंद पुराण में जो है किरातू के लिए शब्द प्रयोग किया गया है भील। ठीक है, स्कंद पुराण में किरातू को क्या कहा गया है? भील कहा गया है। किरातू की भाषा क्या थी? मुंडा थी किरातू की भाषा। ठीक है, ये आपको याद रखना है। और किरातू को कीर या किन्नर भी कहा गया है, कीर या किन्नर, ये भी एग्जाम बन सकता है। कीर या किन्नर शब्द किसके लिए प्रयोग किया गया है? तो किरातू के लिए प्रयोग किया गया है।
नेक्स्ट है, कुंती पुत्र अर्जुन के साथ किरातू का युद्ध किस स्थान पर हुआ था? तो भिल्लव केदार नामक स्थान पर अर्जुन का युद्ध हुआ था किरातू के साथ। तो देखिए जो कुणिंद थे, कुणिंदु ने जो है युद्ध लड़ा था पांडवों की ओर से और किरातू ने युद्ध लड़ा था कौरवों की ओर से, ठीक है। तो इसलिए ये क्वेश्चन है कि अर्जुन के साथ किरातू का युद्ध का कहाँ पर हुआ था? भिल्लव केदार नामक स्थान पर। नेक्स्ट है, महाभारत के किस पर्व के अनुसार किरातू ने शिव के झंडे के नीचे अर्जुन से युद्ध किया था? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी, वन पर्व के अनुसार जो है महाभारत में किरातू ने शिव के झंडे के नीचे अर्जुन से युद्ध किया था। कहां पर? भिल्लव केदार नामक स्थान पर। अगला प्रश्न है, वाणभट्ट की कौन सी पुस्तक में किरातू का निवास की पुष्टि होती है? तो वाणभट्ट की कादम्बरी जो पुस्तक है इसमें किरातू के निवास की उत्तराखंड में पुष्टि होती है। और महाकवि कालिदास के रघुवंश महाकाव्य में भी जो है किरातू का वर्णन हमें देखने को मिलता है। अगला देखिए, किरात जाति के वंशज वर्तमान में किस स्थान पर निवास करते हैं? तो देखिए ए और बी इसका सही जवाब है। अस्कोट डीडीहाट पिथौरागढ़ में जो है अभी भी किरात जाति के वंशज निवास करते हैं। किरात से क्या क्या रखना है? किरात जो है कोलू के बाद जो है उत्तराखंड में निवास करते हैं। को, कोलू का जो पतन है वो किरातू ने किया था। किरातू से याद रखना है इनको जो है भील कहा गया है स्कंद पुराण में। क्या कहा गया है? भील, ठीक है। इसके बाद देखिए किन्नर और कीर भी इनको कहा जाता है, किन्नर और कीर, ये भी आपको रखना है। मुंडा इनकी भाषा थी, क्या थी इनकी भाषा? मुंडा। ये जो है पॉइंट आपको याद रखना है किरातू से। नेक्स्ट है, गढ़वाल और कुमाऊं में बौद्ध धर्म का सर्वाधिक प्रचार किसके समय पर हुआ? तो इसका सही जवाब है खसू के टाइम पर जो है गढ़वाल और कुमाऊं में बौद्ध धर्म का सर्वाधिक प्रचार हुआ था। और किरातू के बाद उत्तराखंड में कौन सी पूरा प्रजाति का आधिपत्य रहता है? वो रहता है खसू का। तो अभी जो क्वेश्चन आएंगे खसू से संबंधित क्वेश्चन होंगे। नेक्स्ट देखिए, निम्न में से कौन सही सुमिलित नहीं है? तो बहुत सारी प्रथाएं जो है खसू में चलती थी, जैसे झटेला प्रथा, ये सही है, ये खसू में प्रचलित प्रथा थी। टिकुआ प्रथा, ये भी खसू में प्रचलित प्रथा थी। घर जवाई प्रथा, ये भी खसू में प्रचलित प्रथा थी। लेकिन इस क्वेश्चन के अनुसार जो है यहाँ पर लिखा गया है कोल प्रजाति, यहाँ पर होगा खस, ठीक है, मतलब कि ऑप्शन नंबर बी इसका सही जवाब है, ये सही सुमेलित नहीं है। और कौन कौन सी प्रथाएं जो है खसू में प्रचलित थी? पशु बलि प्रथा यहाँ पर प्रचलित थी और अपनी ज्येष्ठ पुत्री को जो है खस मंदिर में दान कर देते थे। तो ये प्रथाएं जो है खसू से संबंधित हैं। नेक्स्ट है, किस नदी घाटी में रहने वाले भोटिया प्रजाति को सौका कहा जाता है? तो भोटियांतिक जो प्रजाति थी इससे संबंधित क्वेश्चन है, तो इसका सही जवाब है काली नदी में, ठीक है। काली नदी घाटी में रहने वाले भोटियाओं को जो है सौका कहा जाता है। और इसको हम जो है उत्तराखंड की जनजातियों वाले चैप्टर में पढ़ेंगे इससे रिलेटेड क्वेश्चन को, बस आपको इतना ही याद रखना है। और भी बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं भोटिया जनजाति से, लेकिन यहाँ पर हम बात करें पूरा प्रजाति की, तो ये क्वेश्चन जो है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, याद इसको कर लीजिएगा। नाउ अब हम बात करेंगे हिस्टोरिक पीरियड के बारे में, ऐतिहासिक काल के बारे में, इससे रिलेटेड एमसीक्यूज को डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पर देखिए अब उत्तराखंड में आ जाते हैं राजनीतिक वंश, यानी कि राजनीतिक शक्तियां उत्तराखंड में उभर के आती हैं। तो पहला क्वेश्चन है, उत्तराखंड में शासन करने वाली पहली राजनीतिक शक्ति कौन थी?
तो इसका सही जवाब हो जाएगा कुणिंद। कुणिंद राजवंश जो है उत्तराखंड में शासन करने वाला प्रथम राजनीतिक वंश है, ठीक है। देखिए क्वेश्चन तीन आपको कंफ्यूज करेंगे। पहला देखिए, उत्तराखंड की प्रथम पूरा प्रजाति कौन सी थी? वो थी कोल, ठीक है। उत्तराखंड में शासन करने वाली प्रथम राजनीतिक शक्ति कौन सी थी? वो थी कुणिंद। और तीसरा क्वेश्चन आएगा उत्तराखंड का पहला ऐतिहासिक राजवंश, तो वो था कत्यूरी राजवंश, कत्यूरी राजवंश। ये तीनों क्वेश्चन अलग अलग हैं, इनको अच्छे से याद कर लीजिएगा। तो उत्तराखंड में शासन करने वाली पहली राजनीतिक शक्ति थी कुणिंद, ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब है। नेक्स्ट है, किस लेख के अनुसार कुणिंद शासक प्रारंभ में जो है मौर्य के अधीन थे? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी, कालसी शिलालेख या कालसी लेख के अनुसार जो है कुणिंद शासक प्रारंभ में मौर्य के अधीन थे। देखिए कुणिंद वंश की बात करें तो आद्य ऐतिहासिक काल से ही कुणिंदु का जो है उत्तराखंड में निवास था। वैदिक काल में, महाभारत में भी हमें देखने को मिलता है उत्तराखंड में कुणिंदु का निवास था। लेकिन जो इसके लेख या इसके मुद्राएं हमें प्राप्त होती हैं वो मेनली प्राप्त होती हैं 200 ईस्वी पूर्व से लेकर के 200 ईस्वी पूर्व से लेकर के 300 ईस्वी तक। यहाँ पर जो है कुणिंदु के बारे में हमें बहुत सारी जानकारी मिलती है। नेक्स्ट देखिए, इसी शिलालेख के बारे में क्वेश्चन है, अशोककालीन कालसी शिलालेख का समय है, तो ये कौन से समय का कालसी शिलालेख है? तो ये शिलालेख है दो सौ सत्तावन ईस्वी पूर्व का, ठीक है, दो सौ सत्तावन ईस्वी पूर्व का ये शिलालेख है और इसकी खोज होती है 1860 में। 1860 में फोस्टर द्वारा इसकी खोज की जाती है और ये दो सौ सत्तावन ईस्वी पूर्व का शिलालेख है। इससे हमें पता चलता है कि कुणिंद जो है कहीं ना कहीं मौर्य के अधीन थे। बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट है, कालसी का प्राचीन नाम है, तो कालसी का प्राचीन नाम है कालकूट। ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब है, कालकूट जो है कालसी का प्राचीन नाम है। अगला प्रश्न है, किस शिलालेख में वहां के निवासियों के लिए पुलिंद एवं क्षेत्र को अपरांत कहा गया है? तो देखिए ये शिलालेख है कालसी शिलालेख। कालसी शिलालेख में वहां पर निवास करने वाले लोगों के लिए पुलिंद और क्षेत्र को जो है अपरांत कहा गया है। कालसी शिलालेख में किस भाषा और किस लिपि का प्रयोग किया गया था? तो प्राकृत इसमें भाषा थी, प्राकृत भाषा थी और ब्राह्मी लिपि का प्रयोग किया गया था, ठीक है, ब्राह्मी लिपि में था ये और प्राकृत भाषा में। नेक्स्ट देखिए, असंगत युग्म आपको चुनने हैं। तो पहला ऑप्शन है कुणिंदु की प्रथम राजधानी कालकूट थी, ये सही है। महाभारत में कुणिंदु को द्विज कहा गया है, देखिए कुणिंदु को कहा गया है द्विज, लेकिन कुणिंद नरेशु को कहा गया है द्विज श्रेष्ठ, द्विज श्रेष्ठ, ये एग्जाम में बना है क्वेश्चन। कुणिंदु को कहा गया है द्विज और कुणिंद नरेशु को कहा गया है द्विज श्रेष्ठ। कुणिंदु की दूसरी राजधानी थी शत्रुघ्न नगर, ये भी सही है, ठीक है। अमोद्यभूति शासक था चंद्रवंश का, ये गलत है। अमोद्यभूति जो है कुणिंद वंश का शासक था और ये जो है सबसे प्रतापी और सबसे शक्तिशाली शासक था कुणिंद वंश का। तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही जवाब हो जाएगा। अगला है, महाभारत के किस पर्व के अनुसार कुणिंद शासक सुबाहु का उल्लेख मिलता है? तो हमने बात की थी कि जो प्राचीन कुणिंद था, यानी कि जो उत्तर वैदिक काल में या महाभारत काल में हमें कुणिंदु के बारे में पता चलता है, वो जो है हमें इक्का दुक्का ही पता चलता है, ज़्यादा हमें जानकारी नहीं मिलती है। बस एक सुबाहु के बारे में हमें पता चलता है कि ये कुणिंद शासक था, ठीक है। तो कुणिंद शासक सुबाहु का हमें वर्णन मिलता है महाभारत काल में।
महाभारत के वन पर्व में, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी इसका सही जवाब हो जाएगा। और इसकी जो राजधानी थी सुबाहु की, ये थी श्रीनगर। श्रीनगर जो है सुबाहु की राजधानी थी, ये कुणिंद शासक था। ये प्राचीन कुणिंद की हम बात कर रहे हैं, ठीक है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट देखिए, किस विदेशी लेखक ने कुणिंद शासक का वर्णन किया था? तो कुणिंदु के बारे में वर्णन किया था विदेशी लेखक टॉलमी ने, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी इसका सही जवाब है, इसने जो है कुणिंदु का वर्णन किया था। अगला है, निम्न में से कुणिंद शासक की मुद्राएं कहाँ से प्राप्त हुई है? तो देखिए कुणिंद शासक की मुद्राएं बहुत जगह से प्राप्त हुई, लेकिन यहाँ पर निम्न में से पूछा है, इन ऑप्शन में से पूछा है। तो देखिए इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, ए और बी दोनों। देवढूंगा उत्तरकाशी से भी प्राप्त हुई है और आठूर टिहरी से प्राप्त हुई है। एग्जाम में इसी प्रकार के क्वेश्चन बनते हैं। तो देवढूंगा और उत्तरकाशी से किस वंश की या किस शासक की मुद्राएं प्राप्त हुई, ये क्वेश्चन हमें आएगा तो आपको आंसर देना है कुणिंदु की, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब है। नेक्स्ट है, कुणिंद वंश का सबसे शक्तिशाली शासक कौन था? तो इसका सही जवाब है कुणिंद वंश का सबसे शक्तिशाली शासक था अमोघविभूति। ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब है। क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, कुणिंद वंश का सबसे शक्तिशाली शासक कौन था? अमोघविभूति। अगला प्रश्न है, कुणिंद नरेशु को किस ग्रंथ में द्विज श्रेष्ठ कहा गया है? तो अभी हमने बात की कुणिंद नरेशु को जो है द्विज श्रेष्ठ कहा गया है महाभारत में, और कुणिंदु को कहा गया है द्विज। अगला प्रश्न है, निम्न में से किस लेखक या इतिहासकार के अनुसार कुणिंदु ने 200 ईस्वी पूर्व 200 ईस्वी पूर्व से लेकर के 300 ईस्वी तक शासन किया था? तो ये मानना है इतिहासकार यशवंत सिंह कटोच का। ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब है। नेक्स्ट है, अमोघविभूति, अल्मोड़ा प्रकार और छत्तीसवें प्रकार की मुद्राओं का संबंध किससे है? तो इन तीन प्रकार की मुद्राओं का संबंध है ऑप्शन नंबर डी इसका सही जवाब हो जाएगा कुणिंद राजवंश से, ठीक है। इनमें से कोई नहीं इसका सही जवाब है। कुणिंद राजवंश से संबंधित है अमोघविभूति प्रकार की मुद्राएं, अल्मोड़ा प्रकार की मुद्राएं और छत्रेश्वर प्रकार की मुद्राएं। अमोघविभूति प्रकार की मुद्राएं अमोघविभूति से संबंधित है, अल्मोड़ा प्रकार की मुद्राएं इसलिए क्योंकि अल्मोड़ा से मिलती है, और छत्रेश्वर प्रकार की मुद्राएं जो है ये भी कुणिंद राजवंश से संबंधित है। अगला प्रश्न है, अमोघविभूति प्रकार की मुद्राओं में किस लिपि का प्रयोग किया गया है? बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण क्वेश्चन। देखिए अमोघविभूति प्रकार की मुद्राओं में दो लिपियों का प्रयोग किया गया है, खरोष्ठी लिपि और ब्राह्मी लिपि। ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब है। नेक्स्ट है, अमोघविभूति प्रकार की मुद्राएं किस धातु की बनी है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी, रजत और तांबे की। तो यहाँ पर आप क्या याद रखोगे, इसकी मुद्राएं जो हैं अमोघविभूति की कौन सी धातु की बनी है? एक बनी है रजत की और दूसरी बनी है तांबे की। बाकी जो अल्मोड़ा प्रकार और छत्रेश्वर प्रकार है वहां पर आपको जो है तांबे की मुद्राएं मिलेंगी, लेकिन रजत की मुद्राएं जो है सिर्फ अमोघविभूति प्रकार की मुद्राओं में हमें देखने को मिलता है। दो लिपियों का प्रयोग किया गया है, खरोष्ठी और ब्राह्मी, दोनों लिपियों का इसमें प्रयोग किया गया है, खरोष्ठी और ब्राह्मी, ठीक है। बाकी मुद्राओं में आपको ब्राह्मी लिपि देखने को मिलेगी, तो ये आपको याद रखना है। अमोघविभूति जो है कुणिंद वंश का सबसे शक्तिशाली शासक था। अब ये हम क्यों कह रहे हैं, क्योंकि अमोघविभूति ऐसा शासक है जिसकी हमें बहुत सारी मुद्राएं देखने को मिलती हैं, उत्तराखंड ही नहीं बहुत अन्य जगहों से भी देखने को मिलती है। और रजत की मुद्राएं जो है सिर्फ अमोघविभूति ने जो है चलाई थी, ठीक है। रजत की मुद्राएं वो चला रहा है तो इसका मतलब कि वो शक्तिशाली और धनवान शासक है।
नेक्स्ट है, यहाँ पर है रज। नेक्स्ट है रज कुणिंदस्य अमोद्यभूतिशः महाराजस्य किस भाषा में लिखा गया है? तो ये लिखा गया था अमोद्यभूति की मुद्राओं में और ये लिखा गया था प्राकृत भाषा में। ऑप्शन नंबर बीस का सही जवाब है। नेक्स्ट है अल्मोड़ा प्रकार की कितनी मुद्राएं कत्यूर घाटी से प्राप्त हुई है? तो कत्यूर घाटी से अल्मोड़ा प्रकार की जो है चौवन मुद्राएं प्राप्त हुई है। ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब है। नेक्स्ट है शिवपालित हरिदत्त शिवदत्त का संबंध है, तो ये जो है कुणिंद राजवंश के शासक थे। आठ कुणिंद शासकों का उल्लेख मिलता है अल्मोड़ा प्रकार की मुद्राओं में। कितने कुणिंद शासकों का? आठ कुणिंद शासकों का, ठीक है। और जो है चार कुणिंद मुद्राएं ऐसी है जिनको ब्रिटिश संग्रहालय में रखा गया है। चार कुणिंद मुद्राएं हैं अल्मोड़ा प्रकार की जिनको ब्रिटिश संग्रहालय में रखा गया है। तो ये क्वेश्चन भी एग्जाम के दृष्टिकोण से इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अगला प्रश्न है, भारत में कुणिंद से संबंधित कितने अभिलेख प्राप्त हुए हैं? तो टोटल पांच अभिलेख प्राप्त हुए हैं कुणिंद से संबंधित। मुद्राओं के अलावा कुणिंद से संबंधित अभिलेख भी प्राप्त हुए हैं, लेकिन मुद्राएं जो है आपको उत्तराखंड से प्राप्त हुई हैं, अभिलेख जो है उत्तराखंड से प्राप्त नहीं हुए। ये कहाँ कहाँ से प्राप्त हुई हैं? तो चार हुई हैं भरूच से, भरूच है एमपी में, और एक अभिलेख प्राप्त हुआ है मथुरा से, ठीक है। तो पांच अभिलेख जो है कुणिंद से संबंधित प्राप्त हुई हैं। ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब है, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है कुणिंद के बारे में, ठीक है। और तीसरी प्रकार की जो मुद्रा थी वो थी छत्रेश्वर प्रकार की। छत्रेश्वर यानी कि भगवान शिव से संबंधित थे, आ, भगवान शिव की पूजा करते थे, भगवान शिव कुणिंदु के आराध्य देव थे, ठीक है। तो छत्रेश्वर प्रकार की मुद्राएं जो है ये भी कुणिंदु से संबंधित हैं। बाकी देखिए हमने अमोद्यभूति प्रकार की मुद्राओं की बात की, उसमें मृग और लक्ष्मी के चित्र जो है अंकित किए गए थे, मृग और लक्ष्मी के। तो ये अमोद्यभूति प्रकार की मुद्राओं में अंकित थे। अगला देखिए कुणिंदु की बात जो शासन करते हैं उत्तराखंड में वो करते हैं शक। अब पूरा उत्तराखंड तो नहीं, लेकिन कुछ क्षेत्रों में कुछ ऐसे हमें साक्ष्य मिलते हैं जिसके आधार पर कह सकते हैं कि कुणिंद के बाद जो जो शक्ति उत्तराखंड में शासन करती है वो करती है शक, ठीक है। शकों का भी जो है उल्लेख जो है उत्तराखंड में मिलता है। इसका सबसे महत्वपूर्ण प्रमाणित उल्लेख मिलता है कोसी कटारमल मंदिर, ठीक है। कटारमल सूर्य मंदिर व कुमाऊं का प्रचलित शक संवत किस की पुष्टि करता है? तो कुमाऊं का प्रचलित शक संवत और कटारमल मंदिर जो है शकों की पुष्टि करता है। कटारमल मंदिर का निर्माण किया था नवीं शताब्दी में कट्टूर डायनेस्टी के राजा कटारमल देव ने, ठीक है। लेकिन इसमें जो है आपकी बटुधारी शिव की मूर्ति मिलती है जिसकी पूजा शक जाति के लोग करते थे। तो इसलिए इतिहासकारों ने पुष्टि की है कि शकों का भी जो है कभी न कभी उत्तराखंड में शासन रहा होगा। शकों के बाद आते हैं कुषाण। तो अगला प्रश्न है, निम्न में से कुषाण वंश का सबसे शक्तिशाली शासक कौन था? तो आपने भारत का इतिहास पढ़ा होगा, तो कुषाण वंश में सबसे शक्तिशाली शासक था कनिष्क। ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब है। नेक्स्ट देखिए, कुषाणकालीन मुद्राएं निम्न में से कहां से प्राप्त हुई हैं? तो कुषाणकालीन मुद्राएं प्राप्त होती हैं उपयुक्त सभी। वीरभद्र इसका किसका पुराना नाम है? ऋषिकेश का, ठीक है। गोविषाण किसका पुराना नाम है? काशीपुर का। और कोटद्वार का पुराना नाम है मोरध्वज। तो इन सभी जगहों से जो है कुषाणकालीन मुद्राएं प्राप्त होती हैं।
नेक्स्ट है, कुषाण शासक वसुदेव की तीन स्वर्ण मुद्राएं किस स्थान से प्राप्त होती हैं? तो ये प्राप्त होती है गोविषाण से, ठीक है, गोविषाण यानी कि वर्तमान का काशीपुर। और देखिए खटीमा से भी सात स्वर्ण मुद्राएं प्राप्त होती हैं खटीमा से, ठीक है, खटीमा से। और ये वसुदेव जो राजा है, इस शासक का उल्लेख उसमें, इस शासक का नाम अंकित उसमें किया गया है। नेक्स्ट है, कुषाण शासक हुविष्क की स्वर्ण मुद्राएं मुनि की रेती से कब प्राप्त होती है? मुनि की रेती यानी कि टेहरी की बात करें, टेहरी में मुनि की रेती, तो यहाँ से 1972 में कुषाण शासक हुविष्क जो कि कनिष्क के बाद जो है सिंहासन पर बैठता है, इसकी मुद्राएं प्राप्त होती है। तो देखिए कुषाणों की मुद्राएं कहाँ कहाँ से प्राप्त होती है? कुषाणों की मुद्राएं देखिए स्वर्ण मुद्राओं की बात करें तो मुनि की रेती टेहरी से प्राप्त होती है। दूसरा देखिए वासुदेव की मुद्राएं जो है आपका गोविषाण से और खटीमा से प्राप्त होती है। इसका देखिए कुछ कुषाणकालीन मुद्राएं जो है वीरभद्र ऋषिकेश से, गोविषाण से और मोरध्वज से प्राप्त होती है, यानी कि ऋषिकेश, काशीपुर और कोटद्वार से प्राप्त होती हैं। तो ये कुषाणकालीन मुद्राओं से संबंधित क्वेश्चन है, ये आपको याद रखने हैं। और सबसे शक्तिशाली शासक जो था वो था कुषाण का कनिष्क, पतंजलि जो है इनके पुरोहित थे, ठीक है। बढ़ते हैं आगे। अगला प्रश्न है जौनसार बावर देहरादून व कालो का डांडा लैंसडाउन। कालो का डांडा देखिए ये लैंसडाउन का पुराना नाम है, से किस वंश की मुद्राएं प्राप्त होती हैं? तो देखिए कुषाणों को कुचलने का कार्य करते हैं यौधेय, ठीक है। तो यहाँ से जो है यौधेय वंश की जो है मुद्राएं प्राप्त होती हैं। ये कुणिंदु के समकालीन थे, कुणिंदु के समकालीन थे, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट देखिए किस शासकों के सिक्कों में शूलधारी कार्तिकेय का चित्र अंकित हुआ है? तो ये यौधेय वंश के शासकों के सिक्कों में शूलधारी कार्तिकेय का अंक चित्रित हुआ है। और सिक्के कहाँ से मिले हैं? सिक्के मिले हैं जौनसार बावर से और कालू का डांडा लैंसडाउन से, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट देखिए भारत में कुणिंदु से संबंधित कितने अभिलेख प्राप्त हुए? तो ये हमने आपको बता दिया है, पांच अभिलेख प्राप्त हुए हैं। अगला प्रश्न है, ऐसा राज्य जो गंगा नदी से करनाली नदी तक विस्तृत और पर्वताकार नाम से जाना जाता है, तो ये है इस, तो इसका सही जवाब है ब्रह्मपुर। ब्रह्मपुर राज्य जो है गंगा से लेकर के करनाली नदी तक विस्तृत था और पर्वताकार नाम से इसको जाना जाता है क्योंकि पौरव वंश की जो है ये राजधानी थी। नेक्स्ट देखिए निम्न में से गोविषाण राज्य के अंतर्गत क्षेत्र था, तो इसका सही जवाब है यहाँ पर कर दीजिए उपयुक्त सभी, ठीक है, सभी इसका सही जवाब हो जाएगा। काशीपुर, रामपुर और पीलीभीत ये सभी जो है गोविषाण राज्य के अंतर्गत थे, लेकिन उत्तराखंड की बात करें तो काशीपुर जो है इसके अंतर्गत था गोविषाण के, ठीक है। और यह हम कहते हैं कि काशीपुर का ही पुराना नाम है गोविषाण। अगला प्रश्न है गौत्री वंश का प्रतापी शासक निम्न में से था, तो इसके बाद आता है गौत्री वंश। गौत्री वंश का प्रतापी शासक था सीलवर्मन, ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब है। सीलवर्मन से संबंधित एग्जाम में क्वेश्चन आया है, तो ये प्रश्न देखिए इस प्रकार का है कि बड़वाला यज्ञ वेदिका का निर्माण किसके द्वारा किया गया? तो ये किया गया था सीलवर्मन के द्वारा, ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब है। राजा सीलवर्मन ने जो है बड़वाला में यज्ञ वेदिका का निर्माण किया था। और राजा सीलवर्मन ने किस नदी के तट पर जो है अश्वमेध यज्ञ कराया था? तो ये कराया था ऑप्शन नंबर बी यमुना नदी के तट पर जो है अश्वमेध यज्ञ किसने किया था? सीलवर्मन ने, ठीक है। और इसने कितने यज्ञ किए थे? इसने किए थे चार यज्ञ, चार यज्ञ किए थे, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखना है। अगला प्रश्न है, किस वंश की जानकारी वृत्त संहिता और मुद्रा राक्षस से मिलती है? तो यह है कुलुत वंश, ठीक है। कुलुत वंश उत्तराखंड के पश्चिमी क्षेत्र में जो है या हिमाचल के क्षेत्र में जो है शासन करता था और इसका जो प्रतापी शासक था वो था वीर यश, वीर यश, ठीक है। इसने जो है वृत्ताकार रजत मुद्राएं भी चलाई थी। नेक्स्ट आता है कृतपुर राजवंश या कृतपुर राज्य। कृतपुर राज्य की राजधानी क्या थी? तो इसकी राजधानी थी कार्तिकेयपुर। ऑप्शन नंबर बीस का सही जवाब है कार्तिकेयपुर है वर्तमान का जोशी मठ का एरिया, ठीक है। और बाद में ये जो है कत्यूरी राजवंश की राजधानी भी रहती है। नेक्स्ट है, निम्न में से किसके अनुसार हूण राजा तोरमाण व महिर कुल के अधीन हिमालय का कुछ भाग रहा था? तो ये राहुल सांकृत्यायन के अनुसार। ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब है। अगला प्रश्न है, किस प्रशस्ति में कृतपुर राज्य को गुप्त साम्राज्य के अधीन बताया है? तो इसका सही जवाब है प्रयाग प्रशस्ति। ये किससे संबंधित है? समुद्रगुप्त से संबंधित है प्रयाग प्रशस्ति, ठीक है। और देखिए जब हूण आक्रमण हुआ था भारत में तो कृतपुर राज्य जो है ये गुप्त साम्राज्य के अधीन था और हूण आक्रमण हुआ था स्कंदगुप्त के टाइम पे, ठीक है। बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट है, लाखा मंडल से मिले खंडित शिलालेख किस वंश से संबंधित है? तो एग्जाम में क्वेश्चन आ चुका है पहले यूके ट्रिपल सी वाले में, तो छांगलेस वंश से संबंधित है। ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब है। नेक्स्ट है, लाखा मंडल से मिले खंडित अभिलेखों में कितने राजाओं का उल्लेख है? तो सात राजाओं का उल्लेख है। ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब है। अगला वंश है यदुवंश, ठीक है। यदुवंश के राजाओं की जानकारी भी हमें लाखा मंडल से मिलती है। कहाँ से मिलती है? लाखा मंडल से। और यहाँ से हमें मिलता है राजकुमारी ईश्वरा का जो है एक लेख मिलता है। कहाँ से मिलता है? लाखा मंडल से। ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब है। नेक्स्ट है, गोपेश्वर त्रिशूल लेख में किस लिपि का प्रयोग किया गया है? अब यदुवंश के बाद आता है नागवंश, ठीक है। नागू का जो है यहाँ पर कुछ पुष्टि, यहाँ पर कुछ उल्लेख हमें मिलता है उत्तराखंड में, तो इसका सही जवाब है, इसमें देखिए ब्राह्मी लिपि का प्रयोग किया गया, ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब है, ठीक है। ब्राह्मी लिपि का प्रयोग किया गया है गोपेश्वर त्रिशूल लेख में, छठवीं शताब्दी का ये लेख है, ठीक है। एक देखिए बाड़ाहाट लेख के बारे में पूछा जाता है। बाड़ाहाट में जो त्रिशूल लेख है इसमें देखिए शंख लिपि का प्रयोग किया गया है। तो बाड़ाहाट में जो त्रिशूल लेख है इसमें शंख लिपि का प्रयोग किया गया है। गोपेश्वर में त्रिशूल लेख जो है इसमें ब्राह्मी लिपि का प्रयोग किया गया है। ये नागवंश से संबंधित है, ठीक है। इससे हमें नागवंश की पुष्टि होती है। नेक्स्ट देखिए, गोपेश्वर के त्रिशूल लेख में कितने नाग राजाओं का नाम मिलता है? तो चार नाग राजाओं का नाम मिलता है। ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब है। और ये चार राजाएं कौन कौन थे? तो पहला है स्कंद नाग, स्कंद नाग, दूसरा याद रखना है गणपति नाग, तीसरा आपको याद रखना है विभु नाग, ठीक है, चौथा आपको याद रखना है अंशुनाग।
और जो गणपति नाग है ये इसका सबसे प्रतापी शासक था नागवंश का, ठीक है। तो चार राजाओं का उल्लेख यहाँ से मिलता है, कहाँ से? गोपेश्वर के त्रिशूल लेख से। और ये कौन सी लिपि में है? ये है ब्राह्मी लिपि में। और नागवंश के बाद जो है किसका हमें उत्तराखंड में उल्लेख मिलता है? वो मिलता है मौखरी वंश का, ठीक है, कन्नौज के मौखरी वंश का। तो इसके बारे में बात करें आगे, देखिए यहाँ पर है अगला क्वेश्चन, नागू को परास्त करने का कार्य किसने किया था? तो ये क्या था? मौखरी वंश ने। ऑप्शन नंबर बी इसका सही जवाब है। मौखरी वंश का अंतिम शासक कौन था? तो इसका सही जवाब है ग्रहवर्मा। ग्रहवर्मा जो है मौखरी वंश का अंतिम शासक था और इसकी हत्या किसने की थी? हर्षवर्धन ने। इसके बाद शुरू हो जाता है वर्धन काल या वर्धन वंश, ठीक है। तो अब इसके बारे में बात कर लेते हैं थोड़ा। अगला प्रश्न है, निम्न में से किसने आधुनिक गढ़वाल व कुमाऊं का संपूर्ण भाग को ब्रह्मपुर कहा है? तो ये कहा था कनिंघम ने, ठीक है। ऑप्शन नंबर बीस का सही जवाब है। अगला प्रश्न है, किस व्यक्ति ने हरिद्वार को मोयुलो और गंगा को महाभद्रा कहा है? तो ये कहा था हेंगसान ने, ठीक है। हेंगसांग चीनी यात्री था, ये किसके टाइम पर आया था भारत में? तो ये आया था हर्षवर्धन के टाइम पे, हर्षवर्धन के टाइम पे, ठीक है। हर्षवर्धन का टाइम पीरियड था 590 ईस्वी से लेकर के 647 तक, ठीक है। तो ये हर्षवर्धन का टाइम पीरियड है और हर्षवर्धन की जो राजधानी थी वो थी कान्यकुब्ज, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट देखिए, चीनी यात्री ह्यूनसांग ने निम्न में से किस को पोलो ही मो पोलो कहा है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी ब्रह्मपुर। इसको ह्यूनसांग ने कहा है पोलो ही मो पोलो, ठीक है। और यही जो है वर्तमान का संपूर्ण कुमाऊं और गढ़वाल का क्षेत्र है और ये किसने कहा था? कनिंघम ने कहा था। किन तीन राज्यों का वर्णन हेंगसांग की यात्रा वृत्तांत में मिलता है? तो इसका सही जवाब है option number D Shatrughan Nagar, Gobishan और ब्रह्मपुर। देखिए, हर्षवर्धन की मृत्यु के पश्चात छह सौ सैंतालीस ईस्वी में जो मध्य हिमालयी क्षेत्र है वे तीन राज्यों में टूट जाता है, शत्रुघ्न नगर, गोविषाण और ब्रह्मपुर। और इन्हीं तीन राज्यों का वर्णन हेंगसांग ने अपने यात्रा वृत्तांत में किया है। अगला हमारा राजवंश है पौरव राजवंश और जो हमारा Ancient History है वो यहाँ पर खत्म हो जाता है। पौरव राजवंश अंतिम राजवंश है, ठीक है। तो पौरव राजवंश से क्वेश्चन बनते एग्जाम में, पौरव राजवंश का संस्थापक कौन था? तो इसका संस्थापक था Vishnu Varman. Option number A इसका सही जवाब है। अगला प्रश्न है, पौरव राजवंश का जो उल्लेख मिलता है वो कहाँ से मिलता है? तालेश्वर ताम्रपत्र से। तालेश्वर ताम्रपत्र की खोज कब की गई थी? 1915 में। ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब है। कमेंट बॉक्स में बताइए किसने इसकी खोज की थी। नेक्स्ट है, किस वंश के शासित राज्य को पर्वताकार भी कहते हैं? तो पर्वताकार राजवंश किसे कहते हैं? ये कहते हैं पौरव राजवंश को, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब है। अगला प्रश्न है, पौरव राजवंश के ताम्रपत्र में कितने शासकों का उल्लेख है? तो पौरव राजवंश के ताम्रपत्र में पाँच शासकों का उल्लेख है। ऑप्शन नंबर बीस का सही जवाब है। अगला प्रश्न है, निम्न में से पौरव वंश का शासक काल कब से कब तक था? तो देखिए, पौरव वंश का शासनकाल था छह से लेकर आठवीं शताब्दी तक, ठीक है। छह मतलब कि यानी कि छह सौ सैंतालीस ईस्वी के बाद से लेकर के आठवीं शताब्दी तक जो है पौरव वंश का शासनकाल रहता है। इसके बाद आता है कत्यूरी राजवंश।
नेक्स्ट है, वीणेश्वर स्वामी किस वंश के कुल देवता थे? तो पौरव राजवंश के कुल देवता थे वीणेश्वर स्वामी। ऑप्शन नंबर बीस का सही जवाब है। अगला प्रश्न है, पौरव वंश में सेना नायक को कहा जाता था? तो ये कहा जाता था बालाध्यक्ष। ऑप्शन नंबर बीस का सही जवाब है। नेक्स्ट है, पौरव शासन के समय भाग निम्न में से कहलाता था। तो भाग कहा जाता था भूमि कर को। ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब है। अगला प्रश्न है, कौन सा कथन इसमें से सही है? केदार सिंचित भूमि, सारी असिंचित भूमि, ये सही है। केदार कहा जाता है सिंचित भूमि को और सारी कहा जाता था असिंचित भूमि को। याद रखिएगा, केदार सिंचित भूमि, सारी असिंचित भूमि। अगला है मार्गक। मार्गक कहा जाता था जो भूमि कर जो है वसूलता था, ठीक है, और भूमि कर कहलाता था भाग, ठीक है। तो ये हमने आपको बताया भी, भाग जो है भूमि कर, और जो भूमि कर वसूलता था उसको कहते थे मार्गक। तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी, इनमें से कोई नहीं। तो ये सारे कथन जो है सही है, केदार सिंचित भूमि, सारी असिंचित भूमि, मार्गक भूमि कर वसूलने वाला अधिकारी। ये सारे क्वेश्चन जो है Ancient History से संबंधित है। 135 हमने क्वेश्चन इसमें डिस्कस किए। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और अगली वीडियो हम डिस्कस करेंगे कत्यूरी राजवंश के बारे में और इसको फिर कंटिन्यू करते रहेंगे। चंद राजवंश, पवार राजवंश, टिहरी रियासत, उत्तराखंड में गोरखा शासन, उत्तराखंड में ब्रिटिश शासन, फिर जो है अपनी मॉडर्न हिस्ट्री की ओर बढ़ते रहेंगे। तो ये है इस वीडियो का end. Thanks for watching and God bless you all.